आज की इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ, जितने बच्चे दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं उनसे बच्चे के लिए वीडियो बना लिया। इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ कि बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि जब उन्होंने रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर रहे थे तो फिर उन्होंने जो है स्पेलिंग की मिस्टेक कुछ उनसे एरर हो गया है तो उस एरर को ठीक करने के लिए वो क्या करें। तो इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ कि आप सभी जो है अपने फॉर्म को डिलीट करेंगे। डिलीट कैसे करेंगे अभी मैं आपको बताऊँगा, और डिलीट करने के बाद आपको जो है दोबारा से अपना जो है Online Registration form फिल करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है आपको कैसे फिल करना है वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। जिस बच्चे को नहीं पता होगा कि कैसे फिल करना है एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, आपको वहाँ पर वीडियो का लिंक मिल जाएगा। और बाकी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वाली वेबसाइट पे आ जाना है। इस वाली वेबसाइट का लिंक ना आप सभी को मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो वहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर पहुँच जाएंगे।
अब इसके बाद आपको जो है ऑप्शन नंबर डी पे क्लिक करना होगा, deletion of online registration form. जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, रिक्वेस्ट फॉर डिलीट। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो फिर आपको यहाँ पर जो है अपनी बेसिक डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे कि रजिस्ट्रेशन आईडी होगी आपकी, और यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। इसके बाद जो है आपको अपनी क्लास फिल करनी है। क्लास इलेवेंथ में आपने कौन सी स्ट्रीम लिया है, साइंस लिया, कॉमर्स लिया या आर्ट्स लिया, तो जो उनसे भी आपने स्ट्रीम ली होगी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर देना। इसके बाद जो है आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करना होगा। जो भी आपने मोबाइल नंबर वहाँ पे Online Registration form में फिल किया था वो आपको यहाँ पर फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद जो है आप आधार नंबर जो है आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं और एनरोलमेंट नंबर भी फिल कर सकते हैं। बाकी अगर आप इसको छोड़ना चाहें तो छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर जो है मैंडेटरी ये ऊपर के चार ऑप्शंस हैं क्योंकि इन पे स्टार लगा हुआ है। जिन ऑप्शन पर स्टार नहीं लगा हुआ आप उसको छोड़ भी सकते हैं। अब फाइनल जो है डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पे जाएगा एक ओटीपी। उस ओटीपी को आपको कहाँ पे फिल करना है अभी आपको बताता हूँ। सेकंड ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा delete data non plan non plan admission. तो यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन नंबर दोबारा डालना है और यहाँ पर जो है ओटीपी जो आया है वो यहाँ पर आपको फिल करना है। फिल करने के बाद डिलीट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, आपका जो है डेटा जो है यहाँ पर से डिलीट हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है आपको अपना जो है न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना होगा। दोबारा से आप होम पेज पे आ जाएंगे और online registration form option number B यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फिर आपको जो है अपना दोबारा से फॉर्म को फिल करना है। अब आपको कुछ भी गलती मत करना, क्योंकि अगर आपको कुछ भी डाउट होता है आप एक बार telegram channel को ज्वाइन कर लेना। वहां पर जो है मैं आपको बता दूंगा कि कैसे कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है, और बाकी मैंने वीडियो बनाई रखी है। और फिर भी कुछ डाउट होता है तो फिर आप telegram channel में पूछ सकते हैं। और बाकी इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करने की डिटेल्स वीडियो जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ उसका लिंक। और बाकी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं कृष्ण साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।